सदगुरु को प्रणाम, जय श्री श्याम। आज मैं आपको भगवान श्री कृष्ण ने जो उद्धव जी के प्रश्न के उत्तर देते हुए उनको ये बताया था कि जैसे हमारे जीवन के अंदर हमारी जो डेफिनेशंस हैं बहुत चीज़ों की, वो भगवान से डिफरेंट है। भगवान उससे मतलब डिफरेंट तरीके से उन चीज़ों के बारे में सोचते हैं। जैसे हमारे लिए धर्म कुछ और है बट भगवान के लिए धर्म कुछ और है। हमारे लिए जैसे लज्जा कुछ और है, हमारे लिए नरक, स्वर्ग, भाई बंधु, घर, धनी होना, निर्धन होना, हम सबकी डेफिनेशंस ये सब चीज़ों की काफ़ी डिफरेंट है और भगवान की भगवान इन सब चीज़ों के बारे में कुछ और तरीके से सोचते हैं। तो आज मैं आपको वो बताऊंगी कि ये सब चीज़ें जो यम, नियम, दम, धैर्य, दान, जैसे हम लोग दान के लिए क्या सोचते हैं, दान क्या होता है, मगर भगवान की नज़रों में दान क्या होता है वो चीज़ अलग है। तो आज मैं आपको ये सब चीज़ें आज के एपिसोड में बताने जा रही हूँ। और साथ में मैं आपको विष्णु कोश के अंदर आज व्यास जी के बारे में थोड़ा सा बताऊंगी, क्योंकि व्यास जी ने ही SrimadBhagavatamMahapuran लिखा था। तो व्यास जी कौन थे, आज मैं आपको विष्णु कोश के अंदर वो बताऊंगी। तो शुरू करते हैं। उद्धव जी ने कहा, हे परमात्मन, जो पुरुष इस संसार के विकट मार्ग में तीनों तापों के थपेड़े खा रहे हैं और भीतर बाहर जल भुन रहे हैं, काल रूपी सर्प ने उन्हें डसा हुआ है, आप कृपया करके इससे मुक्त होने का उपाय बतलाइए। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, उद्धव जी, जो मेरी भक्ति प्राप्त करना चाहता है वह मेरी अमृतमय कथा में श्रद्धा रखे, निरंतर मेरे गुण लीला और नामों का संकीर्तन करे, मेरी पूजा में निष्ठा रखे और स्रोतों के द्वारा मेरी स्तुति करे। मेरे भ-, मेरे भक्तों की पूजा मेरी पूजा से बढ़कर करे और समस्त प्राणियों में मुझे ही देखे। मेरे लिए धन, भोग और प्राप्त सुख का भी परित्याग कर दे और जो कुछ यज्ञ, दान, हवन, जप, व्रत और तप किया जाए वह सब मेरे लिए ही करे। इस प्रकार के धर्मों का पालन करने से चित्त में जब सत्वगुण की वृद्धि होती है और वह शांत होकर आत्मा में लग जाता है, उस समय उसे धर्म, ज्ञान, वैराग्य और ऐश्वर्य स्वयं ही प्राप्त हो जाते हैं। उद्धव, जिससे मेरी भक्ति हो वही धर्म है। अब भगवान का ध्यान से सुनिएगा कि भगवान बता रहे हैं धर्म क्या है। तो भगवान कहते हैं जिससे मेरी भक्ति हो वही धर्म है, जिससे ब्रह्म और आत्मा की एकता का साक्षात्कार हो वही ज्ञान है, विषयों से असंग रहना ही वैराग्य है और अणिमा आदि सिद्धियां ही ऐश्वर्य है। उद्धव जी के आगे प्रश्न पूछने पर भगवान उन्हें उसी के अनुसार आगे उत्तर देते हुए कहते हैं, उद्धव जी, यम बारह प्रकार के होते हैं। अब मैं आपको बता रही हूँ यम, नियम, दम, ये सब जो होते हैं भगवान उनके बारे में बता रहे हैं, तो आप ध्यान से सुनिएगा। भगवान कहते हैं उद्धव जी, यम बारह प्रकार के हैं। अहिंसा, सत्य, चोरी न करना, असंगता, लज्जा, आवश्यकता से अधिक धन आदि न जोड़ना, आसक्तता, ब्रह्मचर्य, मौन, स्थिरता, क्षमा और अभय। इसी प्रकार नियम जो हैं ये भी बारह प्रकार के हैं। वो क्या हैं? बाहरी और भीतरी पवित्रता, जप, तप, हवन, श्रद्धा, अतिथि सेवा, मेरी पूजा, तीर्थ यात्रा, परोपकार की चेष्टा, संतोष और गुरु सेवा। ये क्या है? बारह प्रकार के नियम हैं। बुद्धि का मुझमें लगे रहना ही शम है। इंद्रियों का संयम करना ही दम है। न्याय से प्राप्त दुख के सहने का नाम तितिक्षा है। जिह्वा, जिह्वा मतलब जीभ और जनेन्द्रियों पर विजय प्राप्त करना ही धैर्य है। किसी से द्रोह ना करना, सबको अभय देना ही सबसे बड़ा दान है। कामनाओं का त्याग करना ही तप है। अपनी वासनाओं पर विजय प्राप्त करना ही शूरता है। सर्वत्र परमात्मा के दर्शन करना ही सत्य है। कर्मों में आसक्त ना होना ही शौच है। कामनाओं का त्याग ही संन्यास है। धर्म ही मनुष्य का धन है। मैं परमेश्वर ही यज्ञ हूँ। ज्ञान का उपदेश देना ही दक्षिणा है। प्राणायाम ही श्रेष्ठ बल है। मेरी श्रेष्ठ भक्ति ही लाभ है। सच्ची विद्या वही है जिससे ब्रह्म और आत्मा का भेद मिट जाए। पाप करने से घृणा होना ही लज्जा है। निरपेक्षता ही शरीर का सौंदर्य श्री है। दुख सुख दोनों की भावना का सदा के लिए नष्ट हो जाना ही सुख है। शरीर में जिसकी आसक्ति है वह मूर्ख है। जो संसार से विरक्त कराकर मुझे प्राप्त करा देता है वही सुमार्ग है।
चित्त की बहुर्मुखता ही कुमार्ग है। सत्वगुण की वृद्धि स्वर्ग और तपोगुण की वृद्धि ही नरक है। गुरु की ही सच्चा भाई बंधु है और वह गुरु मैं ही हूँ। यह मनुष्य शरीर ही सच्चा घर है तथा सच्चा धनी वह है जो गुणों से संपन्न है। जिसके चित्त में असंतोष और अभाव का बोध है वही दरिद्र है। जो जितेंद्रिय नहीं है वही कृपण है। प्रिय उद्धव, इन सब का सारांश यह है कि गुणों और दोषों पर दृष्टि जाना ही सबसे बड़ा दोष है और गुणों दोषों पर दृष्टि न जाना ही और अपने शांत निसंकल्प स्वरूप में स्थित रहना ही सबसे बड़ा गुण है। तो इस प्रकार भगवान ने आज गुण और दोष का निरूपण बताया कि गुण और दोष की डेफिनेशन क्या होनी चाहिए। हम सबकी ज़िंदगी के अंदर भी भगवान के अनुसार आज भगवान से हमने वो सीखा है। और अब समय है विष्णु कोश का। हम सब व्यास जी के बारे में जानते हैं कि व्यास जी ने ही ये हमारे इतने भी पुराण है, श्री व्यास जी ने ही लिखे थे। तो व्यास जी कौन थे? व्यास जी जो थे वो ऋषि पराशर और सत्यवती के पुत्र थे। फिर व्यास जी के आगे पुत्र हुए थे शुकदेव जी। ये शुकदेव जी वही हैं जिन्होंने राजा परीक्षित को एक सप्ताह के अंदर ये पूरी SrimadBhagavatamMahapuran चौबीसों घंटे बैठकर एक सप्ताह में सुनाई थी, जिसकी वजह से फिर उनको जो वो थे परीक्षित जो थे उनको मोक्ष की प्राप्ति हुई थी। और परीक्षित को उन्होंने ये कथा क्यों सुनाई थी? क्योंकि राजा परीक्षित को एक हफ्ते के अंदर मरने का शाप मिला हुआ था। तो ये और जो एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहती हूँ कि राजा परीक्षित के बारे में भी अब थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ कि राजा परीक्षित ज़्यादातर हम लोगों में से सभी जानते हैं कि राजा परीक्षित कौन थे। वो अर्जुन और सुभद्रा के जो पुत्र थे अभिमन्यु, अभिमन्यु के पुत्र परीक्षित थे और परीक्षित को ही ये कथा सुनाई गई थी। तो आज छोटा सा ये श्री जो आज मैंने विष्णु कोश में आपको बताया है, ये आ, हम लोग श्रीमद् भागवतम बहुत लोग सुनते हैं, पढ़ते हैं और ये जानते हैं कि व्यास जी ने लिखी थी, मगर व्यास जी कौन थे हम में से बहुत लोगों को नहीं पता होता। उम्मीद करती हूँ आज का एपिसोड आपको अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट एपिसोड में दोबारा आपसे मिलती हूँ, तब तक के लिए हरे कृष्णा।